इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते ह और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। इजटोलिट दस टैबलेट दो दवाओं से मिलकर बना है, जिसका इस्तिमाल दिल के दोरे और स्ट्रोक को रोकने के लिए किया जाता है। यह दवा, खराब, कॉलेस्ट्रॉल, LDL और ट्राइगलिसराइड्स वसा के स्तर को कम करती है। इसके अलावा, यह रक्त के ठककों के गठन को भी कम करता है। पेट खराब होने से बचने के लिए एस्टोलिट दस टैबलेट को खाने के साथ ही लेना चाहिए। आपको इसे नियमित रूप से अपने चिकित सकद्वारा निर्धारित समय के अनुसार समान अंतराल पर लेना चाहिए। इसे हर दिन एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रखने में मदद मिलेगी। उपचार की खुराक और अवधी इस बात पर निर्भर करेगी कि आपका इलाज किसली किया जा रहा है। जब तक आप बहतर महसूस न करें, तब तक इसे लेना बंद न करें जब तक कि आप पूरा कोस पूरा नहीं कर लेते। जीवन शैली में बदलाव जैसे कम वसा वाला आहार, व्यायाम और धूम्रपान न करना इस दवा को बहतर तरीके से काम करने में मदद कर सकता है। मतली, पेट दर्द, सिर्दर्द और कब जिस दवा के कुछ सामाने दुश प्रभाव हैं। यह दवा आपके रक्तसराव के जोखिम को बढ़ाती है, इसलिए शेविंग, ना खून काटने, तेज वस्तूओं का उप्योग करने या संपर्क खेलों जैसे फुटबॉल, कुष्टी में सनलग्न होने पर सावधानी बरतना महत्व पूर्ण है। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको त्वचा का पीलापन, मानस्पेशियों में दर्द या गहरे रंग का मूत्र दिखाई देता है। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवप या किड्नी की बीमारी है या आप ब्लीडिंग डिसॉर्डर से पीडित हैं। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं तो आपको अपने डॉक्टर को अवश्य बताना चाहिए। आपको अपनी स्वास्थि सेवा टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्यूंकि वे इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद